बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं mariaali और आप देख रहे हैं travel with Maria और हम मौजूद हैं बैंकॉक में और खूब एंजॉय करें। आज एक बहुत ही ज़बरदस्त जगह लेकर आई, मेरी पर्सनल फेवरेट जगह है। मैं जब भी बैंकॉक में होती हूँ मैं इस जगह को बिल्कुल मिस नहीं करती, क्योंकि मुझे बहुत रोमांटिक जगहें पसंद हैं और ये जो जगह है ये बहुत ही पीसफुल, रोमांटिक, फुल ऑफ खूबसूरती कह लें, बहुत ही हसीन जगह है। और इतनी हसीन जगह है कि यहाँ पर जब भी आप जाते हैं आप पूरा बैंकॉक जो है वो इस हद तक हसीन नज़ारों के साथ देख सकते हैं कि जब भी आप बैंकॉक जाएं इस जगह को आपने बिल्कुल मिस नहीं करना। मैं बात कर रही हूँ Baiyoke Sky Tower की, जो कि सेकंड टॉलेस्ट बिल्डिंग बैंकॉक की कंसीडर की जाती है। ये देखें कितने ऊंचा सर करके मुझे देखना पड़ रहा है और ये बहुत ही ज़बरदस्त बिल्डिंग है। पूरे बैंकॉक से ये बिल्डिंग आपको नज़र आती है, तो डेफिनेटली जब आप इस बिल्डिंग के सबसे ऊंचे फ्लोर पे होंगे तो पूरा बैंकॉक भी आपको इतना ही हसीन नज़र आएगा। मैं आपको बताती चलूँ कि बैंकॉक में खूबसूरती अलग किस्म की है। जैसे ही लाइट मतलब सनसेट होता है तो हर तरफ लाइट्स लाइट्स इतनी ज़्यादा जगमगाना शुरू कर देते हैं कि अगर इसको आप सिटी ऑफ लाइट कहें तो वो भी आ, शायद गलत ना हो, क्योंकि इतनी खूबसूरत आ, आ, इतनी ऊंचाई से जो है पूरा शहर लगता है, इतना पीसफुल, और मुझे तो बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। और आज हम एंजॉय करेंगे ऑल टुगेदर। और इस वीडियो को लेकर आगे बढ़ने से कबल अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल के आइकन पर क्लिक ज़रूर करें ताकि जितनी नई आने वाली वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें। और आपने इस वीडियो को आखिर तक देखना है ताकि जो भी प्लान कर रहा है कि Baiyoke Sky Tower जाना है उसने, तो वो इस वीडियो को देखे, उसको पता चल जाएगा कि एग्जैक्टली उसने कब जाना है, कैसे इसको एक्सप्लोर करना है और ये कितना शानदार है। तो मैं आपको बताती चलूँ कि इस बिल्डिंग में, जो कि Thailand की जो है सेकंड टॉलेस्ट बिल्डिंग समझी जाती है, कही जाती है, इसमें घर भी हैं, इसमें बहुत होटल्स भी मौजूद हैं, रेस्टोरेंट्स भी मौजूद हैं, बार्स हैं, शॉप्स हैं, और जो सबसे ज़बरदस्त चीज़ है वो है रिवॉल्विंग डेक। अब रिवॉल्विंग डेक क्या होता है मुझे इसके बारे में नहीं पता था। जब मैं पहली बार बैंकॉक गई तो आ, मुझे इन्होंने कहा कि यार रिवॉल्विंग डेक है। अब हमारे देखें ना, हमारे जो सिटीज़ हैं या अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो वहाँ पर इस तरह की आ, किसी भी चीज़ का कॉन्सेप्ट नहीं है। तो जब मैं वहाँ पर गई हूँ और मैंने रिवॉल्विंग डेक पर मौजूद थी हाय मैं आपको क्या बताऊँ, वो ऐसे करके पूरा पूरा गोल घूम रहा था और पूरा का पूरा बैंकॉक शहर वल्लाह इतना हसीन लग रहा था। उसकी लाइट्स हर तरफ जो है ऊपर से आप देख रहे हैं, वॉट्स भी आपको नज़र आ रही हैं, वहाँ पे टेम्पल्स भी हैं, मॉस्क भी हैं और दरिया भी है और बड़ी तादाद में शॉपिंग मॉल्स है, हर तरफ लाइट जगमगा रही है, तो वो आपको बहुत ही ज़्यादा पीसफुल लगता है। अच्छा जी, मैं आपको बताती चलूँ कि बहुत ही इम्प्रेसिव है यहाँ से बैंकॉक का व्यू, स्पेशली हम रात की बात करते हैं, ठीक है। कुछ लोगों को सनसेट का शौक आता है। आ, मैंने डिफरेंट टाइमिंग्स में ये एक्सप्लोर किया है, मैंने सनसेट के टाइम भी एक्सप्लोर किया है, क्योंकि ऐसा होता है कि मोस्टली हम लोग प्रेफर करते हैं कि हम सनसेट टाइमिंग में जाएं तो हम दिन की रोशनी में जो है इतनी ऊंचाई से शहर अलग मंजर पेश कर रहा होता है, और जब हम जाते हैं रात की लाइट में, ठीक है, तो वो अचानक से उसका मंजर बदल जाता है। तो लोग जो हैं प्रेफर करते हैं रात को जाना, लेकिन मैं प्रेफर करती हूँ कि आपको ऐसी टाइमिंग में जाना चाहिए कि आप दोनों चीज़ें कवर कर लें। तो सनसेट टाइम पे जाएं कि आप सनसेट भी देख रहे हैं इतनी बुलंदी से, और उसके बाद दूसरी चीज़ जो है वो ये है कि आप रात की खूबसूरती भी देख रहे हैं। तो जब आप रात को जाएंगे, रात को इसकी खूबसूरती थाई कैपिटल की बहुत ही अमेजिंग होती है, इतनी हसीन होती है। मैं आपको बताती चलूँ कि 85 स्टोरीज हैं इस Baiyoke Sky Tower की, और ये होटल भी है इसके अंदर, और ये होटल जो है साउथ ईस्ट एशिया का टॉलेस्ट होटल है, ठीक है। ये बड़ी ज़बरदस्त बात है। मैं ये बात सोचती हूँ कि जिसको शौक़ है ऊंचाई पे रहने का, कुछ लोगों को ऐसा होता है ना कि यार हम ऐसी जगह पे रहें जहाँ पर समंदर हो, कुछ लोगों की ख्वाहिश होती है कि हम दरिया के इर्द गिर्द रहें, कुछ लोगों की ख्वाहिश होती है कि हम सबसे ऊंचे होटल में रहें। तो मैंने यहाँ पर ये एक्सप्लोर किया है। मेरी मेरी ख्वाहिश थी कि यार मैं बैंकॉक के सबसे ऊंचे जो है होटल में रहूँ, टॉलेस्ट। जब मुझे पता चला कि ये साउथ ईस्ट एशिया का टॉलेस्ट होटल है, तो फिर मैंने एक रात यहाँ पर गुजारी थी and that was really amazing, it was so beautiful. वो एक अलग चीज़ है। मैं आपको बताती चलूँ कि बिल्डिंग जो है बड़ी खूबसूरती से इन्होंने इसको रखा हुआ है, और जो होटल है वो फोर स्टार होटल है and it's really very good view जो है ना, समटाइम्स आपको व्यू इतना ज़्यादा इंप्रेस करता है कि आपको और किसी चीज़ का ख्याल नहीं रहता। अब मैं आपको बताती हूँ जितने भी लोग विजिट करते हैं तो ये 360 डिग्री रिवॉल्विंग ऑब्जर्वेशन जो डेक है जो कि एटी फोर्थ फ्लोर पे है, या इट्स ऑसम. इसको देखने के बाद, इस पर जाने के बाद और इस पर ठंडी ठंडी हवा लेने के बाद जो है आप इस पर दोबारा जाने के लिए जो है ख्वाहिश का इजहार करेंगे। अच्छा, मैं आपको बताती चलूँ कि एक पब्लिक ऑब्जर्वेशन डेक है जो कि 77 फ्लोर पे, आप वहाँ पे भी जा सकते हैं। बार है एटी थर्ड फ्लोर पे है, और बहुत सारे जो है रेस्टोरेंट्स भी मौजूद हैं इस एटी थर्ड फ्लोर के अंदर। तो जब भी आप इस होटल के अंदर स्टे करते हैं तो मैं आपको बताती चलूँ कि जी आप अगर स्टे करते हैं तो आप स्काई टावर के अंदर बहुत सारी अट्रैक्शंस हैं उसको बहुत अच्छे से अवेल कर सकते हैं, लेकिन कुछ घंटे मखसूस हैं। अगर आपने यहाँ पर जाना है तो आपको कुछ घंटों के लिए आपको वो कहेंगे कि जी आपने सिर्फ दो घंटे ढाई घंटे से ज़्यादा, क्योंकि लोगों की बड़ी तादाद जो है विजिटर्स की और जितने टूरिस्ट हैं यहाँ पे आती रहती है। आप देख सकते हैं कि कितना खूबसूरत है।
ये डेक कितना खूबसूरत है, ये यहाँ से कितना खूबसूरत नज़ारा नज़र आ रहा है, नीचे बैंकॉक कितना अच्छा लग रहा है। तो बड़ी तादाद में टूरिस्ट जो है ना वो यहाँ पे आते रहते हैं, तो फिर इतने सारा लोगों को एडजस्ट वहाँ पे नहीं किया जा सकता। तो हर टूरिस्ट को जो है वो एक टाइम दिया जाता है, दो घंटे ढाई घंटे जो होते हैं, इतने टाइम में जो है इनकी कोशिश होती है कि लोग कवर कर लें। अच्छा जी, अब मैं आपको बताती चलूँ कि आप जाकर उसे ईजिली भी घूम सकते हैं कि आप जाते हैं टिकट खरीदते हैं, लेकिन मैं आपको बताती चलूँ कि बहुत ज़्यादा पैकेजेस भी टिकट्स के अवेलेबल होते हैं। इसमें ऐसा होता है कि जी एंट्रेंस है ऑब्जर्वेशन डेक की, होटल ट्रांसफ़र है, आपको होटल तक भी पहुंचा दिया जाएगा, डिनर पैकेज भी है। अगर आप इनका कोई पैकेज लेते हैं, मतलब जैसे मैंने पैकेज लिया, कुछ लोग प्रेफर करते हैं कि वो सीधा सीधे जो है डेक पे जाएं, वहाँ पर रिवॉल्विंग इनका जो है वो डेक एंजॉय करें, उसके बाद तो वापस आ जाएं। छोटा सा वहाँ पे एक रेस्टोरेंट है, कॉफ़ी शॉप है, वहाँ पे कॉफ़ी लेकर और चाय लेकर जो है आप इंजॉय कर सकते हैं। लेकिन इनके बहुत सारे पैकेजेस हैं, वो पैकेजेस इस तरह से शामिल हो जाते हैं कि जी आपको पहले वो ऑब्जर्वेशनल डेक पे जो है वहाँ पर आप इंजॉय करेंगे, उसके बाद आपको रेस्टोरेंट लेके जाएंगे, रेस्टोरेंट में आपको जो है डिनर करवाया जाएगा, उसके बाद जो है होटल ट्रांसफर भी हो गई, सारी चीज़ें different. It's all up to you कि आपने किस तरह से इसको कवर करना है। डिफरेंट डिफरेंट लोगों की प्रेफरेंसेस होती हैं, आपने जिस तरह से भी कवर करना है, कोई आपके ऊपर प्रेशर नहीं है, आपको जैसा लगता है आपका जो पैकेज है आप उसको ईजिली जो है उसको अवेल कर सकते हैं जितना आपका बजट है। तो मैं आपको बताती चलूँ कि इसकी एक एंट्री फीस है ऑब्जर्वेशन डेक पे जाने की, और आप जो है वहाँ पर खाना भी खरीद सकते हैं, पानी, चाय, कॉफ़ी कुछ भी खरीद सकते हैं। वहाँ पर काफ़ी रेस्टोरेंट्स और बार्स मौजूद है। अच्छा, एक बड़ी मज़ेदार चीज़ है, वहाँ पर कॉइन ऑपरेटेड टेलीस्कोप है, वो उससे ना आप उसके अंदर कॉइन डालते हैं, कॉइन लेते हैं, डालते हैं, उसके बाद टेलीस्कोप से आप पूरा का पूरा बैंकॉक जो है ना ऊपर से बड़े मज़ेदार तरीके से देखते हैं। तो वो भी एक बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस है उसमें। आ, मुझे जो है ना, मुझे भी बहुत मज़ा आता है, तो मैं जो है बार बार कॉइन्स लेती हूँ और उसको ना पूरा का पूरा बैंकॉक देखती हूँ। तो आपको बताऊँ कि पतुना मार्केट जो है वो नीचे ही है, जिसके बारे में मैं एक वीडियो बना चुकी हूँ कि शॉपिंग के लिए बेस्ट जगह है। तो अब यहाँ पर आपने जाना कैसे है, यहाँ पर जाना बहुत ही ज़्यादा ईजी है क्योंकि ये मेन बैंकॉक के बीच में ही है और यहाँ पर जाना, आप टैक्सी से जा सकते हैं, आप बस से जा सकते हैं, आप टुक टुक से जा सकते हैं, आप बोट से जा सकते हैं। जाना यहाँ पे कोई मुश्किल चीज़ नहीं है। बाय वॉक अगर आपका रेस्टोरेंट, आपका होटल यहाँ पर करीब है तो आप बाय वॉक भी जा सकते हैं। तो यहाँ पर पहुँचना बैंकॉक के अंदर जो है डाउनटाउन है, इसके अंदर सफ़र करना कोई मुश्किल चीज़ नहीं है। तो मैं आपको बताती चलूँ, रात के वक्त जो है बहुत ही हसीन लगता है ये बैंकॉक का नज़ारा। तो आप प्रेफर करिएगा कि आप जो है चमकती हुई लाइटों को अगर देखना चाहते हैं तो इस तरह से जाएं कि आप रात को इसको जो है वो कवर कर सकें। अच्छा जी, मैं आपको बताती चलूँ कि ये सेकंड टॉलेस्ट बिल्डिंग है और बहुत अरसे तक जो है ये नंबर वन पर ही रही बैंकॉक के अंदर, कई सालों तक। अगर हम बहुत ज़्यादा साल कहें, एग्जैक्टली मुझे अब याद नहीं है, लेकिन बहुत सालों तक जो है ये टॉलेस्ट बिल्डिंग रही। लेकिन अब जो है इसका दर्जा दो हो चुका है और जो नंबर वन पर है वो पिंग किंग पार महा नाखून जो है वो <laughs> बैंकॉक में टॉलेस्ट है। तो मैं आपको बता दी चलूँ कि बहुत ही ज़बरदस्त जगह है और बेस्ट टाइम जो है वो आप, मैंने आपको बता दिया कि जी किस टाइम आपने जाना है। और यहाँ पर सारी चीज़ें सहूलियात जो है वो मुयस्सर है, लेकिन दो घंटे, दो ढाई घंटे से ज़्यादा आप यहाँ पर नहीं विज़िट कर सकते। अगर आपने सिर्फ ऑब्जर्वेशन डेक तक जाना है तो इसके प्राइस जो है वो थ्री हंड्रेड थाई बाट है, ठीक है। थ्री हंड्रेड थाई बाट आप दे के ये जो है ऑब्जर्वेशन डेक तक जा सकते हैं। यहाँ पर आप कैमरा भी अलाउ है, वीडियोज़ भी बना सकते हैं, TikTok, whatever you want, you can make any video और पिक्चर्स, और कोई आपको रोकेगा नहीं। अब हम बात करते हैं बायोक स्काई होटल के हवाले से। ये मेरा पर्सनल फेवरेट होटल है क्योंकि मैं आपको बताती चलूँ कि ये four star Baiyoke star sky hotel है और ये one of the highest hotels in Bangkok है जो तीन हिस्सों में डिवाइड हुआ हुआ है और हर फ्लोर की जो है अपनी खूबसूरती है। जैसे गेस्ट रूम्स हैं, स्वीट्स हैं, बड़े खूबसूरत रूम हैं और जो रेस्टोरेंट्स हैं उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। बड़े मॉडर्न तर्ज का बनाया हुआ ये फोर स्टार होटल है और इसके रेस्टोरेंट्स हैं वो भी बहुत ही ज़बरदस्त हैं। अगर आपने इंजॉय करना है इंटरनेशनल सी फूड बुफे तो आप बैंकॉक के स्काई रेस्टोरेंट में 76 फ्लोर और 78 फ्लोर जो है ये दो फ्लोर्स हैं, इन पर ये बुफे जो है अवेलेबल होता है और आप इसकी रिजर्वेशन पहले करवा सकते हैं। मैं अगर अपनी बात करूं तो मैं जब जाती हूं तो मैं रिजर्वेशन इसलिए पहले करवा लेती हूँ क्योंकि मेरी कोशिश होती है कि मैं जो हूँ वो बिल्कुल जो है ऐसी जगह पे बैठूँ जहाँ से मुझे बैंकॉक का व्यू जो है बहुत ही हसीन लगे। अगर आप होटल के गेस्ट नहीं हैं तो कोई मसला नहीं है, आप जो है कॉम्बिनेशन ऑफ पैकेजेस जो है टिकट्स अवेलेबल है वहाँ पर आप वो ख़रीद सकते हैं, जिससे आप जो है दो व्यू पॉइंट्स पे जा सकते हैं। तकरीबन ग्यारह सौ थाई बाट में आप जा सकते हैं, आप बुफे भी कर सकते हैं, ठीक है, डिनर बुफे कर सकते हैं, लंच बुफे कर सकते हैं और दूसरा जो स्काई डेक तक जा सकते हैं। तो दो चीज़ें जो है आप एक दिन में एंजॉय कर सकते हैं। एक इनकी क्रिस्टल ग्रिल है जो कि एटी सेकंड फ्लोर पे वाक़ है, वो भी इतनी ज़बरदस्त हाइट है, वहाँ से भी इतना खूबसूरत लगता है बैंकॉक का व्यू। और इनके पास जो है ग्रिल्ड मीट है और ये इंटरनेशनल बुफे भी ऑफर करते हैं। तो मैंने आज आपको बताया कि जी किस तरह से आपने एंजॉय करना है बायोक स्काई टावर। और इस टावर के अंदर जो है ऑब्जर्वेशन डेक, अगर आपने डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन डेक पे जाना है तो आप ईजिली वहाँ पर जा सकते हैं, उसकी टिकट परचेज करें। और अगर आपने पैकेजेस अवेल करने हैं कि इनका जो होटल है इस होटल की फैसिलिटीज़ आपने अवेल करनी है तो होटल्स में इस होटल में रूम बुक करवा सकते हैं। और अगर आपने रेस्टोरेंट में जाके खाना खाना है तो मैंने आपको बता दिया कि जी इनके दो रेस्टोरेंट है, तो जो भी है आपने जाकर यहाँ पर इंजॉय ज़रूर करना है जैसे मैंने इंजॉय किया। और यहाँ पर पिक्चर्स बहुत ज़बरदस्त आती हैं और जो सबसे मेन चीज़ मुझे अच्छी लगती है यहाँ पर सुकून बहुत ज़्यादा है। सुकून इन द सेंस कि जब आप इतनी ऊंचाई पर जाते हैं और वहाँ पर इतनी खूबसूरत ठंडी हवा चल रही होती है तो आप ज़रूर इंजॉय करेंगे। वीडियो पसंद आई है तो कमेंट सेक्शन में जाएं, अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दुआ में याद रखिएगा। लाने के बाद।